नमस्कार दोस्तों, amit के remedies में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप एक रोटी खिलाने वाला उपाय आप करें तो आपके pitra dosh खत्म हो जाएंगे, shatru badha, shatru का भय खत्म हो जाएगा। अगर आपको शत्रु का डर लगा रहता है तो वो दूर हो जाएगा। अगर किसी तरह का जादू टोना आप पर कोई करना चाहता है या कर रहा है या किया है तो वो ठीक हो जाता है। साथ ही bhoot pret लगने का डर खत्म हो जाता है। और साथ ही सबसे बड़ा फ़ायदा जो होता है वो है dhan की वर्षा होने लगती है, dhan ki kami दूर हो जाती है, इनकम के नए नए सोर्स, नए नए रास्ते खुल जाते हैं, आपकी तरक्की होने शुरू हो जाती है अगर आप ये रोटी खिलाने वाला उपाय करते हैं तो। अब ये कैसे करना है, क्या करना है, किसे खिलाना है, video को देखते रहिए। और अगर आप नए आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर video पसंद आए तो आखिर में एक लाइक करके वापस जाइएगा। कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर दीजिएगा। और अगर शेयर करना चाहते हैं अपने दोस्तों, अपने परिजनों के साथ तो बिल्कुल शेयर कीजिएगा ताकि ये इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच सके। अब शुरू करते हैं दोस्तों कि ये रोटी खिलाने वाला उपाय आखिर है क्या, किसे खिलाना है और किसे खिलाने से क्या फ़ायदा हमें मिलेगा। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ बता दूं कि शास्त्रों के अनुसार जैसे कि गाय, गाय के अंदर 33 करोड़ देवी देवता का वास माना जाता है हमारे हिंदू धर्म में। तो अगर शास्त्रों के अनुसार माने तो गाय को रोटी खिलाने से हर तरह के pitra dosh जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। पर इसे खिलाने का एक तरीका है, वो ये है कि आपको जो है घर में जो सबसे पहला रोटी आपका बनता है वही रोटी आपको गाय को खिलाना है। और हफ्ते में एक बार हर शनिवार के दिन आपको ये करना है, यानी कि हर हफ्ते शनिवार के दिन आपको गाय को रोटी खिलाना है और वो भी घर में सबसे पहले जो रोटी बनता है वही वाला। अब आगे बढ़ते हैं, काले कुत्ते को रोटी खिलाना चाहिए। इससे कहते हैं कि शत्रु का नाश होता है, शत्रु का भय दूर होता है, shatru badha खत्म हो जाती है और हर तरह का दुर्भाग्य जो है वो सौभाग्य में बदल जाता है। इसके बाद बारी आती है कौवे को रोटी खिलाने की। तो दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार कहते हैं कि कौवे को अगर आप रोटी खिला पाएँ, वैसे थोड़ा सा इम्पॉसिबल सा है, लेकिन अगर मान लीजिए कि कौवा आपने रोटी कहीं पे तोड़ के फेंका है और उस रोटी को कौवे ने खा लिया, क्योंकि अब हाथ से तो आप जाके कौवे को खिला नहीं पाएंगे, आपको कहीं पे तोड़ के फेंकना है और अगर वो रोटी कौवा खाता है, आप ये देख रहे हैं, तो अगर कौवे को आप रोटी खिला पा रहे हैं तो इससे होता है कि pitra dosh जो है वो किसी भी तरह का pitra dosh हो वो ख़त्म हो जाता है। साथ ही काल सर्प दोष जो होता है वो भी ख़त्म हो जाता है और इससे अकाल मृत्यु का भय भी ख़त्म हो जाता है। साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं, शास्त्रों के अनुसार कहा गया है कि अगर आप किसी गरीब दुखी को, किसी भूखे को अगर आप रोटी खिलाते हैं तो इससे आपके जीवन में dhan ki kami जो होती है वो दूर हो जाती है। आपके जीवन में आय के, इनकम के नए नए सोर्स, नए नए रास्ते खुल जाते हैं, आपकी तरक्की होनी शुरू हो जाती है, आपको dhan की कभी कमी नहीं होती जीवन में। तो ये है दोस्तों एक छोटा सा roti ka upay जो अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में तरक्की, खुशियाँ, धन और साथ ही तरह तरह के बाधाएं, दिक्कतें भी दूर हो जाती हैं, धन आता है, खुशियाँ आती हैं, तरक्की आती है। तो इसे अपनाएं, इसे आजमाएं, देखिएगा आप ज़रूर रिजल्ट मिलेगा आपको। तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए टाटा।